Hello students, today we start class 10th math chapter8 trigonometry introduction. तो Trigonometry क्या है बेटा? Trigonometry फर्स्ट ऑफ ऑल ये हमारे पास ग्रीक वर्ड से ये वर्ड आया है। इसमें बेटा, अ, थ्री वर्ड्स हैं, जैसे ट्राईगोनमेट्री, ठीक है। ट्राई का मतलब है आपके पास थ्री और गॉन का मतलब है आपके पास साइड्स और आपके पास मैट्री, मैट्री का मतलब है आपके पास मेजर। क्लियर है? तो इसका मतलब क्या हुआ कि थ्री साइड का मेजर है ना। तो हमारे पास इसकी डेफिनेशन है, it is the study of relationship between the sides and angles of a triangle. ठीक है, हमारे पास बेटा जो Trigonometry है उसका मतलब ये है कि ये एक रिलेशनशिप है between sides and angles of a triangle. ठीक है, तो सबसे पहले हमारे पास आ रहा है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो। ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो क्या है बेटा? ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो आप एक, अ, ट्राइंगल ड्रा करेंगे तो आपने लिया एक, आप लिखेंगे ट्राइंगल ए बी सी। आपने एक ट्राइंगल ड्रा किया, इसका ले लिया ये, ये है ए, ये बी और सी, ये एक ट्राइंगल लिया। ये आपके पास एक राइट ट्राइंगल है। आप लिखेंगे triangle A B C is a, a right triangle. ठीक है, ये राइट ट्राइंगल है और राइट एंगल आपके पास बी के ऊपर है। आप लिखेंगे right angled at B. Clear है बेटा? अब हमें यहाँ पे रेशियो निकालनी है। रेशियो मतलब बेटा यहाँ पे आपके पास ये न्यू चीज़ आ रही है आपके पास, यहाँ पे आपने ए के अगर एंग-, रेशियो निकालने हैं तो आप कैसे लिखेंगे इसको? यहाँ पे लिखेंगे आप इसको साइन ए। ठीक है, साइन ए जो है वो हमारे पास कैसे आएगा? ये हमें साइड्स दी गई हैं थ्री ट्राइंगल की। ठीक है, तो हमारे पास राइट एंगल के सामने की जो साइड होती है वो हाइपोटेन्यूज होती है, और जो जिस पे राइट एंगल है ये, तो ये परपेंडिकुलर होता है, और ए बी जो नीचे वाली है वो बेस होती है। क्लियर है बेटा? तो साइन ए जो है इसका रेशियो, रेशियो आपको पता है किस फॉर्म में होता है, टू इस टू थ्री, तो इसको आप इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं टू बाई थ्री। ठीक है, तो हम लिख रहे हैं यहाँ पे हमारे पास जो साइन ए, ठीक है, आपने यहाँ पे यहाँ से हम साइन ए एंगल है हमारे पास, तो साइड्स जो आएंगी इसकी पी अपॉन एच आएगा। क्या आएगा? पी अपॉन एच। तो पी जो है वो क्या है? B C, B C upon क्या हो जाएगा? ए सी। ठीक है, तो ये रेशियो आ गया किसका? साइन ए का। ओके बेटा, साइन ए के बाद है आपके पास कॉस ए। कॉस ए आप देख रहे हैं यहाँ पे कॉस ए है तो वो होता है हमारे पास बी अपॉन एच।
B upon H. B क्या है आपके पास बेस, वो है ए बी, और एच आपके पास क्या है ए सी, ठीक है बेटा। नेक्स्ट आता है हमारे पास टेन, टेन ए, तो टेन ए वो है पी अपॉन बी, वो क्या आता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो वो बी सी अपॉन आ गया ए बी। क्लियर है बेटा। नेक्स्ट हमारे पास है साइन ए है, तो अब आएगा कोसेक ए, क्या आएगा कोसेक ए, ठीक है। कोसेक ए जो होता है उसको आप, अ, साइन ए का रेसिप्रोकल भी लिख सकते हैं, ये देखिए, ठीक है। इसको हम क्या लिख सकते हैं वन बाय साइन ए। अब वन बाय साइन ए है, पी अपॉन एच है, तो रेसिप्रोकल होके आपके पास क्या आ जाएगा एच बाय पी, ठीक है। तो एच बाय पी मतलब A C upon B C. Clear है बेटा। नेक्स्ट हमारे पास है कोसेक के बाद आएगा बेटा सेक ए। सेक ए जो है उसको हम लिख सकते हैं रेसिप्रोकल ऑफ कॉस ए, तो कॉस ए आ जाएगा, कॉस ए की वैल्यू थी बी अपॉन एच, तो ये आ जाएगा एच बाय बी। इसको लिख सकते हैं A C upon A B, A C upon A B, ठीक है। उसके बाद लास्ट रह गया हमारे पास कॉट ए। कॉट ए आता है रेसिप्रोकल ऑफ टेन ए, तो टेन ए है आपके पास पी बाई बी, तो ये हो जाएगा B upon P, A B upon B C. Clear है बेटा। ऐसे ही आप इसको साइन ए को इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं वन बाय कोसेक ए, ठीक है। आपके पास कॉस ए है तो ये इसके इक्वल भी हो सकता है सेक ए के, वन बाय सेक ए, ठीक है। जो वन बाय सेक ए है वो क्या है कॉस ए का रेसिप्रोकल होता है। टेन ए है उसको आप लिख सकते हैं one by cot A. Clear है बेटा। अब हमारे पास है जैसे टेन ए है, टेन ए को आप लिख सकते हैं साइन ए अपॉन में कॉस ए, ठीक है बेटा। ओके, टेन ए को इस फॉर्म में। अब हमारे पास एक और है जैसे कॉट ए, तो कॉट ए को आप लिख सकते हैं कॉस ए अपॉन में साइन ए। क्लियर है बेटा। ये आपको चीज़ें, अ, याद रखनी है। ओके बेटा। नेक्स्ट हमारे पास है इन केस अगर बेटा आपको जैसे ये ट्रायंगल है हमारे पास राइट ट्रायंगल, ठीक है, ए बी सी ए, अभी आपने ए के एंगल निकाले, आपको सी, सी के एंगल भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं सी यहाँ से एंगल है हमारे पास, ओके बेटा, तो यहाँ पे पहले हमारे पास परपेंडिकुलर ये था और बेस ये था और हाइपोटेन्यूज ये था। एंगल बी के सामने वाला वो हाइपोटेन्यूज ही रहेगा, बट एंगल सी के सामने वाला यहाँ वाला ये साइड चेंज हो जाएगी, ये पी हो जाएगा आपके पास और ये वाली साइड आपके पास क्या हो जाएगी, बी हो जाएगी, ठीक है।
अब आपने अगर निकालना है साइन सी, तो साइन सी है बेटा, उसका फॉर्मूला क्या होता है, P upon H perpendicular upon hypotenuse, P upon H, तो वो आपके पास A B upon A C आ जाएगा। क्या आ जाएगा, A B upon A C, ठीक है। आपको क्वेश्चन में, अ, ए के एंगल भी पूछे जा सकते हैं, सॉरी ए के रेशियो भी पूछे जा सकते हैं, सी के भी रेशियो पूछे जा सकते हैं, ठीक है बेटा। नेक्स्ट है इस कंसेप्ट हमारा। नेक्स्ट है बेटा trigonometric ratio of some specific angles. आपको बेटा ये थीटा एंगल दिया गया है, ठीक है। थीटा एंगल हमने ये सारे एंगल ले लिए इस फॉर्म में, sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta, cot theta, ठीक है। अब एंगल अगर हमारे पास ज़ीरो डिग्री है, साइन अगर ज़ीरो डिग्री है तो उसकी वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो। और साइन अगर हमारे पास थर्टी डिग्री है तो उसकी वैल्यू आती है वन बाय टू। साइन अगर हमारे पास फोर्टी फाइव है तो उसकी वैल्यू आती है वन बाय रूट टू। और साइन अगर हमारे पास सिक्सटी डिग्री है तो उसकी वैल्यू है root three by two. And sine अगर हमारे पास नाइन्टी है तो उसकी वैल्यू आती है वन, ठीक है। हमें इसको डिटेल में नहीं करना, आपने सिर्फ इसका चार्ट जो है वो लर्न रखना है, ठीक है। इसकी वैल्यू सारी आपने लर्न रखनी है, ओके बेटा। अब आप देख रहे हैं साइन की जो वैल्यू है ज़ीरो से लेकर नाइन्टी तक एंगल इंक्रीज़ हो रहे हैं और साइन की जो वैल्यू है वो भी इंक्रीज़ हो रही है। तो आप लिखेंगे यहाँ पे sine theta increases from zero to one, ठीक है। और आप देख रहे हैं कॉस थीटा, कॉस थीटा के भी ये एंगल दिए गए हैं, उसकी ये वैल्यू आई है, ठीक है। बट कॉस थीटा आप देख रहे हैं यहाँ से ज़ीरो से लेके वन तक वैल्यू साइन की ये थी और ये आपके पास ये क्या होगी, सारी रिवर्स होगी वैल्यू, ठीक है। ज़ीरो आपके पास किसकी वैल्यू आ गई, कॉस नाइन्टी की वैल्यू ज़ीरो आ गई, सिक्सटी की वैल्यू जो साइन थर्टी की थी वो वन बाई टू आ गई, है ना। फोर्टी फाइव की सेम रही और जो साइन थर्ट सिक्सटी की वैल्यू थी वो क्या होगी, कॉस थर्टी की होगी, ठीक है। तो ये इसका रेसी उल्टा हो गया, ठीक है। तो आप देख रहे हैं तो कॉस थीटा जो है वो वैल्यू क्या हो रही है, यहाँ पे डिक्रीज हो रही है, उसकी वैल्यू क्या हो रही है, decreases from one to zero, ठीक है बेटा। ओके, ये भी आपको नोट रखना है क्योंकि आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं ये। इन केस अगर हम एक एग्जांपल लें इसकी, evaluate sine sixty degree plus sec thirty degree, ठीक है बेटा। तो आप इसको कैसे करेंगे, साइन सिक्सटी की वैल्यू आपके पास है रूट थ्री बाय टू और plus sec thirty, sec thirty मैंने बताया आपको वो कॉस का रेसिप्रोकल होता है, तो सेक थर्टी को आप कॉस से भी दे सक, देख सकते हैं, कॉस वन बाय मतलब इसका रेसिप्रोकल, तो ये क्या आ जाएगा टू बाय रूट थ्री। तो सेक थर्टी की वैल्यू क्या है, टू बाय रूट थ्री, ठीक है बेटा। तो आप इसे लिखेंगे two by root three, okay.
यहाँ पे आप क्या करेंगे बेटा, इसका एलसीएम लेंगे, टू रूट थ्री आया आपके पास, फिर आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, रूट थ्री और रूट थ्री जब मल्टीप्लाई होते हैं स्क्वायर होता है तो वही थ्री आ जाएगा, ठीक है। और टू और टू कितना हो गया, फोर हो गया आपके पास, seven by two root three, but root three जो है वो नीचे भी है हमारे पास, इसलिए हम क्या करेंगे, इसको रैशनलाइज करेंगे। तो ये आ जाएगा सेवन और रूट थ्री अपॉन में टू और रूट थ्री का स्क्वायर है तो क्या आ जाएगा, एक थ्री आ जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, ये आंसर आ जाएगा आपका, ठीक है बेटा। और यहाँ पे हमने वैल्यूज़ आपको बताया, साइन थर्टी की वैल्यू जो है इंक्रीज़ हो रही है, कॉस थर्टी की वैल्यू जो है वो डिक्रीज़ हो रही है, ओके बेटा। नेक्स्ट हमारे पास टेन थर्टी जो है, सॉरी टेन थीटा की वैल्यू वो कैसे बनेगी वो देखिए, ज़ीरो है, ज़ीरो अपॉन वन, मैंने अभी आपको पीछे बताया बेटा, टेन जो है वो क्या होता है, साइन बाय कॉस, तो ज़ीरो अपॉन वन वो क्या आता है, zero, one by two upon में रूट थ्री बाय टू, तो आप देखेंगे हमारे पास टेन आपने थर्टी की वैल्यू निकालनी है तो वो क्या आ जाएगा, sine thirty upon cos thirty, तो वो आ जाएगा बेटा आपके पास वन बाय टू अपॉन में रूट थ्री बाय टू, तो आप इसको लिखेंगे वन बाय टू, ये रेसिप्रोकल हो जाएगी वैल्यू, ये आ गया आपके पास वन बाय रूट थ्री, तो टेन की वैल्यू आ गई ऐसे। तो आप ये टेन की वैल्यू ऐसे निकाल सकते हैं साइन अपॉन कॉस करके, ठीक है। और कोसेक थीटा मैंने बताया वो साइन का रेसिप्रोकल होता है, तो उसको उस तरह से आप वैल्यू निकाल सकते हैं। सेक थीटा जो है कॉस का रेसिप्रोकल है तो ये वैल्यू आ गई। और टेन थीटा जो है वो क्या है, कॉट थीटा जो है वो क्या है, टेन का रेसिप्रोकल है, वो वैल्यूज़ आ गई। मतलब आपको सिर्फ ये वाली वैल्यू साइन थीटा वाली वैल्यूज़ लर्न रखनी है, बाकी सारी की सारी वैल्यूज़ आपके पास अपने आप आ जाएंगी। ओके बेटा, नेक्स्ट हमारा टॉपिक है trigonometric ratios of complementary angles, ठीक है। नेक्स्ट बेटा टॉपिक है हमारे पास trigonometric ratio of complementary angles. तो आप देख रहे हैं साइन नाइन्टी माइनस ए जो है वो कॉस ए होता है, कॉस नाइन्टी माइनस ए जो है वो साइन ए है, tan ninety minus A is equal to cot A है, cot ninety minus A is equal to tan A, and sec ninety minus A cosec A, cosec ninety minus A sec A. Sine cos में चेंज हो रहा है, टेन कॉट में चेंज हो रहा है और सेक कोसेक में चेंज हो रहा है, ठीक है बेटा। आपको इसका प्रूफ नहीं करना, आपने बस ये आइडेंटिटी जो रेशियोज हैं कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के ये आपने याद रखने हैं, ठीक है। आपको क्वेश्चन जो है वो इस फॉर्म में आ सकता है। एग्जाम्पल हम ले लेते हैं एक, evaluate Tan sixty five upon cot twenty five, ठीक है, ये आपके पास वैल्यू है। ओके बेटा, तो आप इसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं टेन सिक्सटी फाइव अपॉन में टेन नाइन्टी माइनस ट्वेंटी फाइव, ठीक है। आप देख रहे हैं जो कॉट है हमारे पास, कॉट ए, वो किसमें चेंज होता है, टेन में। तो टेन नाइन्टी माइनस ए जो एंगल आपके पास चल रहा है यहाँ पे ट्वेंटी फाइव चल रहा है, ठीक है बेटा। हमने क्या किया, जो कॉट था उसको इस फॉर्म में लिख लिया, देख रहे हैं आप, टेन नाइन्टी माइनस ए, तो ए एंगल ट्वेंटी फाइव है। ओके बेटा, तो इसको फिर आप लिखेंगे टेन सिक्सटी फाइव अपॉन में टेन, आप इधर से वैल्यू माइनस करेंगे सिक्सटी फाइव आ गया, कैंसिल हो गया, आंसर क्या आ गया, वन आ गया। इस तरह से आपको क्वेश्चंस आएंगे। ओके बेटा, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़। यहाँ पे हमारे पास थ्री आइडेंटिटीज़ हैं ट्रिग्नोमेट्रिक की, cos square A plus sine square A is equal to one, one plus tan square A is equal to sec square A, cot square A plus one is equal to cosec square A. बेटा जो ए है वो आपके पास एंगल चल रहा है, तो यहाँ पे कोई भी एंगल हो सकता है आपके पास, ठीक है, थर्टी हो सकता है, फोर्टी फाइव हो सकता है। ओके बेटा, तो यहाँ पे आप एक जैसे एग्जांपल ले लेते हैं। एग्जाम्पल है हमारे पास, अ, evaluate one plus tan square A upon में one plus cot square A, ठीक है। तो इसको कैसे इवेल्युएट करेंगे आप बेटा, one plus tan square A जो है वो हमारी आइडेंटिटी है, इसकी वैल्यू है सेक्स स्क्वायर ए, तो आप इसके बदले रख लेंगे सेक्स स्क्वायर ए। तो one plus cot square A जो है उसकी वैल्यू है कोसेक स्क्वायर ए, तो आप इसके, अ, अ, बिहाफ पे रख लेंगे कोसेक स्क्वायर ए। अब सेक्स स्क्वायर ए जो है वो क्या होता है, one by cos square A. Sec A होता है किसका रेसिप्रोकल, कॉस का, तो इसलिए हमने लिख लिया इसको one by cos square A, क्योंकि स्क्वायर लगा है इसलिए। मल्टीप्लाई में कोसेक स्क्वायर ए जो है, कोसेक ए किसका रेसिप्रोकल है, वन बाय साइन ए का, तो ये आ जाएगा one upon sine square A, ठीक है बेटा। इसको आप लिखेंगे साइन स्क्वायर ए अपॉन में कोसेक, अ, कॉस स्क्वायर ए। तो ये, ये किसकी वैल्यू है, ये आपके पास टेन की वैल्यू है, टेन है ना, टेन, तो आप लिखेंगे टेन स्क्वायर ए। ओके, तो ये हमारा इसका आंसर आ गया। ओके बेटा, हमारी बेटा इंट्रोडक्शन यहाँ पे कंप्लीट हुई है। होप आपको ये क्लियर हुई होगी। Thank you.